प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वच्छता अभियान को सरकारी अधिकारी कर्मचारी पलीता लगा रहे हैं। ऐसा ही एक मामला madhyapradesh के बैतूल जिले से सामने आया है, जहां सरपंच और रोजगार सहायक ने टॉयलेट बनाने के नाम पर निर्माण राशि गबन कर ली।
मामला बैतूल के भीमपुर विकास खंड की ग्राम पंचायत लक्कड़जाम का है, जहां लोगों द्वारा शिकायत की गई थी कि उनके घर में शौचालय नहीं बने हैं। वहीं जब जांच की गई तो पता चला कि रिकॉर्ड में तो शौचालय बन गए हैं। इस फर्जीवाड़े में सरपंच और रोजगार सहायक की मिली भगत सामने आई है। शिकायत में आठ घरों में शौचालय नहीं बने होने की बात की गई थी, जिसमें से चार घरों में शौचालय नहीं बने थे। इन घरों के हितग्राहियों की फोटो पड़ोसी के टॉयलेट के सामने खिंचवा कर सरकारी पोर्टल पर अपलोड कर दी गई थी और उसके बाद टॉयलेट की राशि निकाल ली गई।
जो पहले शौचालय बनने थे उनने बनाए भी और कुछ धांधली भी किए शौचालयों में और उसके बाद में कहीं तीन बनने थे, कहीं दो बनने थे और उनने फिर बनाए नहीं और बाकी छोड़ दिए, बाकी बना दिए और शासन को दिखा दिए कि फर्जीवाड़ा फ़ोटो लगा के और राशि आहरण कर ली और अपने घर पे तीन परिवार निवास करते हैं तो उसके आधार से तीन शौचालय बनने थे। तो हमने जानकारी ली उसके आधार से तो दो शौचालय बना के और तीसरा जो है वो शौचालय के लिए फ़ोटो खींच के ले गए शायद यहाँ से और तीनों को निर्माण है करके घोषित कर दिया, स्वच्छ भारत मिशन को दिखा दिया गया पोर्टल में।
पापा के यहाँ शौचालय बना था, वहाँ की फ़ोटो इन लोगों ने निकाल को डाल दिया और वो अपने पैसे निकाल चुके हैं। इनको बहुत शिकायत करी, बहुत बोला, चार छः महीने शिकायत, चार छः महीने पहले शिकायत करी थी। तो इन लोगों ने संडास बाकी और भी को कुछ लोगों की शिकायत हुई थी, बाकी एक दो की बन गई, बाकी की तो अब पता नहीं सर कितनी पड़ी है, कितनी वैसी है। और अपने शिकायत में इन, इन लोगों ने बोला कि कुछ राशि आपकी जो राशि है वो डाल देंगे कर को, तो एक डेढ़ महीना हो चुका है, पर बाकी कोई राशि आज तक अपने को प्राप्त नहीं हुई और बहुत दिक्कत जा रही है महिलाओं को, अब हमारे को भी संडास जाने में बहुत दिक्कत जा रही है। अपन कंप्लेंट कर रहे हैं तो ये प्रूफ हो नहीं पा रहा है, आज तक हुआ ही नहीं, आज तक बनी नहीं रही है। और आप भी देख लो सर, अपने यहाँ अगर संडास होगी तो कोई बात नहीं।
इस मामले में जब जिला पंचायत सीईओ एमएल त्यागी ने जांच की तो पता चला कि सरपंच अजोब सिंह और रोजगार सहायक अखिलेश खादीपुर ने स्वच्छ लाभार्थी चैतराम, रामकिशोर, कंसराज और शंभुदयाल के नाम से उनके घर टॉयलेट बनाने के नाम पर अड़तालीस हजार की राशि निकाल ली है। इन शौचालयों और इसी तरह की अन्य विसंगतियों के लिए आरोपी रोजगार सहायक से पहले भी सात लाख रुपए की वसूली की गई है।
शौचालय नहीं है सर तो दिक्कत बढ़ जाती है संडास जाने में बहुत दिक्कत होती है दूर जाना पड़ता है दो तीन किलोमीटर। पानी कांजी में अगर शाम को दिक्कत होती है तो सुबह का इंतज़ार करते हैं सर। वो सबके यहाँ बन गए हमारे घर नहीं बना है हमको बहुत दिक्कत होती है सर।
उक्त मामले में कलेक्टर तेजस्वी एस नायक का कहना है कि आरोपियों से राशि वसूल कर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
इसके संबंध में वसूली की कार्यवाही अभी प्रचलन में है और धारा 40 का भी कार्यवाही प्रचलन में है जिला पंचायत में। इसमें अब वसूली करके आगे की कार्रवाई की जाएगी।
सर ये मामला सामने आया तो क्या पूरे ज़िले में इस तरह की जाँच होगी?
डेफिनेटली हम ज़रूर चेक कराएंगे, कहीं पर भी ऐसा स्थिति बनने का चांस है तो उसको रेक्टिफाई करना पड़ेगा, क्योंकि स्वच्छ भारत मिशन में शौचालय सभी जगह बनना ज़रूरी है और कोई भी गलत जानकारी हमारे यहाँ ना रहे, ये इंश्योर किया जाए।
बता दें कि सरकार द्वारा एक टॉयलेट बनाने के लिए एक हितग्राही को बारह हजार रुपए दिए गए हैं। JSR times के लिए बैतूल से शशांक सोनकपुरिया की रिपोर्ट।